Hello everyone, welcome back to Saksham family. और आज इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे class ninth NCERT science chapter number 15, how we can improve the food resources, यानी खाद्य संसाधनों में सुधार कैसे किया जा सकता है। उस चैप्टर के हम यहाँ पे MCQs लगाने वाले हैं। तो जो लोग चैनल पे नए हैं चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, बेल आइकन दबाएँ ताकि आपको फ्यूचर में हर एक नोटिफिकेशन मिल जाए। तो यहाँ पे आपको जैसे स्क्रीन पे अपना एक क्वेश्चन दिख रहा है कि which statement is true with respect to power, शक्ति के संदर्भ में यहाँ पे कौन सा कथन सही है। तो जो इसका आंसर था मैंने आपको लास्ट टाइम जो MCQs करवाए थे उसका ही एक पार्ट है, एज अ होमवर्क मैंने दिया था। काफ़ी लोगों के उसमें अच्छे आंसर्स, बिल्कुल राइट आंसर्स थे। तो ध्यान दीजिए, कभी इन चीज़ों को रटिएगा मत। मैं आप लोगों को ये चीज़ें हमेशा कहता हूँ, अगर आपका एग्जाम पेपर थोड़ा भी ट्रिकी बन गया तो वहीं पर बेड़ा गर्क हो जाएगा। तो क्वेश्चन चीज़ों को रटिए मत, ये साइंस है, साइंस में जितना आप चीज़ों को समझेंगे उतना अच्छा एग्जाम में परफॉर्म करेंगे। तो इसलिए चीज़ों को जितना समझ पाते हो उतना समझिए। जो चीज़ें समझ नहीं आती कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएँ, सो that कि आपके लिए मैं जब भी नेक्स्ट MCQs लेके आऊँगा या साइंस से रिलेटेड कोई भी चीज़ होगी, मैं आपको हंड्रेड परसेंट गारंटेड कर सकता हूँ, आपको हमेशा के लिए चीज़ें याद करवा दूंगा। तो जैसे कि आप सभी को मालूम है कि शक्ति में जो होगा वो होता है एक मैग्नीट्यूड। अब जो मैग्नीट्यूड होता है, मैग्नीट्यूड का मतलब होता है एक नंबर। अब ये नंबर से मतलब क्या है, कभी भी आपने दुकान में जब जाते हैं, एग्जाम्पल लेके चलते हैं, दुकान में जाते हैं, क्या बोलते हो भैया एक लेट सपोज घर में बल्ब खराब हो गया आपका, कि भैया एक एलईडी दे दीजिए या एक बल्ब दे दीजिए, कितने न्यूटन का चाहिए, न्यूटन नहीं सॉरी वाटेज, कितने वाट का बल्ब चाहिए भाई, तो आप बोलोगे भैया मुझे टेन वाट का बल्ब दे दो। अब ठीक है, टेन वाट का बल्ब कह दिया, तो क्या अभी ये आप कभी कहते हो कि भैया मुझे टेन वाट का बल्ब दे दो पूरब की दिशा में? क्या कभी किसी ने ये बोला है? क्या कभी किसी ने बोला है कि भैया मुझे सात वाट का बल्ब दे दो पश्चिम की दिशा में? ये किसी ने नहीं बोला होगा। मतलब यहाँ पे आपने कभी ना ईस्ट बोला है ना कभी वेस्ट बोला है, इस इन डायरेक्शन की आप यहाँ पे कभी बात नहीं करते, आप केवल एक नंबर की बात करते हैं। तो जहाँ पे केवल एक नंबर होता है जिसे बोला जाता है परिमाण या मैग्नीट्यूड, वो होती है हमारी हमेशा कैसी राशियाँ, उन्हें बोला जाता है हमारी अदिश राशि। अदिश मतलब जिसमें कोई आपकी दिशा नहीं होती है, तो इन राशियों को बोला जाता है आपकी अदिश राशि। अब इसमें एक आता है जैसे फोर्स। अब फोर्स की अगर हम बात करें तो फोर्स कैसी राशि होती है, फोर्स होती है एक सदिश राशि। अब फोर्स सदिश राशि क्यों है? क्योंकि लेट सपोज अगर आप कहीं पे फोर्स अप्लाई कर रहे हैं, लेट सपोज आपने थर्टी न्यूटन का अगर आप फोर्स अप्लाई कर रहे हो, लेट सपोज मैंने कहा चलिए बताइए कि यहाँ पे आपको क्या करना है, इस बॉक्स पे आपको एक फोर्स अप्लाई करना है, तो आप पूछोगे ना फोर्स कहाँ अप्लाई करूँ, दक्षिण में करूँ, पूरब में करूँ, it means east west north south direction, कुछ ऐसे डायरेक्शन तो आएंगी यहाँ पे। तो यहाँ पे आप कहीं ना कहीं बोलोगे कि मुझे बताओ तो सही मैं यहाँ पे फोर्स किस डायरेक्शन में अप्लाई करूँ, तब कोई आपको बताएगा कि भैया फोर्स अप्लाई करो, आप ईस्ट के डायरेक्शन में करो या वेस्ट के डायरेक्शन में करो या नॉर्थ की करो या फिर साउथ की करो, इस टाइप से, तब आप वहाँ पे क्या आता है, डायरेक्शन आता है। तो हमेशा जब भी हम फोर्स की बात करते हैं, फोर्स एक सदिश राशि होती है और हम कहते हैं भैया जैसे हमने कह दिया कि थर्टी न्यूटन का फोर्स अप्लाई करिए ईस्ट डायरेक्शन में, तो यहाँ पे आपके पास एक नंबर भी आया एक डायरेक्शन आया। तो हमेशा इन चीज़ों को ध्यान रखिएगा, आपके एग्जाम में इस टाइप के क्वेश्चन आने ही आने, मतलब यहाँ से मान के चलिए हंड्रेड परसेंट है, यहाँ पे एक क्वेश्चन आपका इस टाइप से बनेगा ही बनेगा, यूनिट से रिलेटेड जो क्वेश्चन होते हैं।
तो आज के क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। जिन लोगों ने टेस्ट सीरीज ज्वाइन की है, जिन लोगों ने कोर्स परचेज किया है, उनके लिए यहाँ पे सारे क्वेश्चन उनके टेस्ट सीरीज में डाले गए हैं। तो आपको इन क्वेश्चनों का नोट करने की ज़रूरत नहीं है। आप लोग जो है अपनी जो तैयारी है आपकी उसको चेक कर सकते हैं। जिन लोगों ने नहीं ज्वाइन की है उन लोगों को मैं कह दूँ कि आप लोग इन्हें ज़रूर अपने कहीं ना कहीं नोटबुक में नोट कर लीजिए। आपके लिए सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हैं। साथ ही साथ में बने रहिए ऑनलाइन जो हमारे प्रैक्टिस सेट होते रहे कहीं, कहीं ना कहीं आपको ये हेल्पफुल रहेंगे आपकी परीक्षा में। तो आपके लिए पहला क्वेश्चन कि ये बताना है कि इसमें चारा फसल कौन सी नहीं है। तो चारा फसल क्या होती है पहले तो यही समझ लीजिए। चारा फसल वो फसलें होती हैं भाई जिन्हें पशुओं को खिलाया जाता है। पशुओं को खिलाया जाता है। अब जो हिली एरियाज जो होते हैं या पहाड़ जो होते हैं या फिर जहाँ पे ऐसे एरियाज होते हैं जहाँ पे जंगल पास में होते हैं तो वहाँ से जंगलों से घास वास ले आ जाते हैं अपने पशुओं के लिए। लेकिन जैसे मैदानी इलाके हैं वहाँ पे तो ऐसे जिनके पास जंगल नज़दीक नहीं है, नियर बाई नहीं है, तो वो लोग क्या करते हैं, जैसे हम गेहूं की खेती कर लेते हैं, धान की खेती कर लेते हैं, तो ये जो हमारी क्रॉप्स होती हैं इसी टाइप से इनकी क्रॉप्स कर लेते हैं कि जो पशुओं के लिए जो है चारा लगा देते हैं। जब भी उन्हें ज़रूरत पड़ती है, जैसे धान खेत में चले गए और अपने जो है खेत से इन चीज़ों को काट के लिया अपने पशुओं के लिए। तो यहाँ पे जितनी भी ये सारी चीज़ें आपको दिख रही हैं तो इसका जो आंसर होगा उपयुक्त सभी, ये जितनी चीज़ें हैं ये एक आपकी फूड और क्रॉप्स है, चारा फसल जिन्हें कहा जाता है। इंग्लिश में भी इनका नाम यही होता है, इसलिए इंग्लिश में ये नहीं लिखी गई है। सेकेंड क्वेश्चन, शीत ऋतु में उगाई जाने वाली फसलें क्या कहलाती हैं? अब देखिए दो तीन जितनी भी आपके पास ऋतुएं होती हैं आपको तीन चार चीज़ें याद रखनी है। अब देखिए यहाँ से भी आपके पास एक क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट बनेगा, तो इन चीज़ों को अच्छे से ध्यान दीजिएगा। तो एक आपकी वर्षा ऋतु हो गई, एक आपकी हो गई शीत ऋतु हो गई। तो शीत ऋतु और वर्षा ऋतु, तो वर्षा ऋतु वाली कौन सी होती है आपकी खरीफ वाली जो फसलें होती हैं वो आपकी वर्षा ऋतु में आती हैं। शीत ऋतु वाली जो आती हैं आपकी वो आती है रबी के अंदर। तो जो खरीफ की होती है वो होती है आपकी जून से लेकर और अक्टूबर तक, ये भी चीज़ आपको ध्यान देनी है। रबी की जो फसलें होती हैं वो होती हैं आपकी नवंबर से लेकर अप्रैल तक, ये आपको ध्यान देना है। और एक आपका आता है जायद की फसल। अब जो जायद की फसल होती है ये रबी के कटने के बाद और खरीफ से पहले, मतलब मिड ये मान के चलिए आप अप्रैल से ही मान के चलिए, अप्रैल और लगभग जून तक ये यहाँ पे जायद की फसलें होती। तो ये दो तीन चीज़ें जो आपको ध्यान देनी है। वैसे भी नाम से समझ में आ रहा है विंटर सीजन, मतलब जो सर्दियों में उगाई जाती है। तो यहाँ पे शीत ऋतु में कौन सी फसल उगाई जाती है? रबी की जो फसल होती है वो शीत ऋतु में उगाई जाती है। तो इसका आंसर आपका ये वाला होगा। ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में आ सकते हैं। अभी I repeat की आप इन चीज़ की प्रैक्टिस बिल्कुल करें, जो चीज़ें मैं आपको यहाँ पे करवाता हूँ इनसे रिलेटेड आप क्वेश्चन जरूर देख लें, घुमा फिरा के आपके पास कोई भी क्वेश्चन बन सकता है। यहाँ पे अभी आपको बताना है which of the following is not a rabi crop. अब यहाँ पे बताइए कि जो रबी की क्रॉप है वो कौन सी नहीं है। अपने आप खुद क्वेश्चन लगाने की बिल्कुल कोशिश करें, क्योंकि ऐसे अगर आप, मैं आंसर यहाँ पे डायरेक्टली आपको बता रहा हूँ, मेरी आवाज़ें आपके कानों तक गूंज रही हैं, तो ये आपके लिए यूजफुल नहीं रहेगा। तो अटैम्प्ट करने की ज़रूर कोशिश करें, तभी आपके लिए ये बेनिफिट रहेगा। अब दो चीज़ें आपने यहाँ पे पढ़ी हैं, एक रबी पढ़ा, पढ़ा होगा आपने और एक आपने पढ़ा होगा खरीफ, एक आपने जायद भी पढ़ी होगी।
चलिए पहले रबी और खरीफ की हम बात कर लें तो इसमें ज़्यादा रटने वाली चीज़ें नहीं है। रबी की जो फसल होती है वो आपके उसमें आ जाती है, गेहूं आ जाता है इसमें आपका, इसमें आपका चना आ जाता है, इसमें आपका मटर आ जाएगा। चना मतलब ग्राम हो गया, पी हो गया, ठीक है। तो इंग्लिश इतना, इंग्लिश मीडियम वाला इतना कर ही सकते हैं, तो इसमें परेशान मत होना। सरसों हो गया आपका, मस्टर्ड हो गया, और यहाँ पे जो अलसी होता है, यहाँ पे ये वाली चीज़ें हैं, ये आपकी आ जाती हैं सारी की सारी रबी की फसल में। देखिए ये जितनी चीज़ें मैं यहाँ पे करवा रहा हूँ ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है, इसमें से आपको कोई भी एग्जाम में पूछा जा सकता है। खरीफ की फसल में क्या आ जाएगा, धान आ जाएगा भाई। आपके लिए मक्का जिसे मेज़ बोला जाता है, आपका यहाँ पे आएगा मूंग, मूंग को मूंग ही बोला जाता है, ठीक है, और उड़द उड़द होती है, उड़द। तो ये वाली जो चीज़ें हैं आपके पास ये सारी आ जाएंगी आपके पास खरीफ की फसल में। अब यहाँ पे आपको देखना है कि कौन सी जो है रबी की क्रॉप नहीं है। तो रबी की क्रॉप इसमें कौन सी नहीं है, ये जो मूंग है ये आपकी रबी की क्रॉप नहीं है। ऐसा बिल्कुल ये ना, अ, जो डिफरेंट क्वेश्चन होते हैं ना ये आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। मूंग पूछ लिया, उड़द पूछ लिया, अ, ये मक्का मूंग उड़द ये तो बहुत ऐसे क्वेश्चन है जो आते ही आते हैं। अब ये तो पुराने क्वेश्चन हो गए, धान गेहूँ चना मटर ये बहुत पुराने क्वेश्चन है, ये अब इतने नहीं पूछे जाते हैं। जैसे आपको जायद की फसल भी बता देता हूँ, जायद की फसल भी याद रखिएगा। जायद की फसल में क्या आता है, जैसे तरबूज हो गया, खरबूज हो गया, तो ये आपकी जायद की फसल में आता है। अब जायद की फसल मैंने जस्ट आपको बताई थी अप्रैल और जून में जो होती है, इसके आसपास में अप्रैल में बोलेंगे, जून में आपको काट देंगे। तो तरबूज खरबूज जून में ही आता है गर्मियों के टाइम पे। तो ये चीज़ें ध्यान दीजिए, इसमें रटने वाली चीज़ क्या है, तो इसमें कोई रटना है ही नहीं। रबी की फसल गेहूँ अप्रैल से, अ, आपका कब इसे करते हैं, इसका आपका नवंबर में, तो नवंबर से लेकर और ये चलेगा आपका अप्रैल तक। तो देखिए आजकल जो है गेहूं वाला अभी कटने वाला है आगे जाके, तो इसमें रटना क्या है, इसमें रटने की कोई बात ही नहीं है। धान देखिए, धान के लिए पानी चाहिए होता है, तो इसमें वर्षा ऋतु जो होती है उसमें ये हो जाता है, धान होता है। मक्का का भी वही है, मक्के भी कब जू-, अ, सितंबर अक्टूबर में आप खाते हो, तो जब खरीफ बोओगे इसे, जून में बोओगे इसे, तभी तो अक्टूबर में काटोगे इन सभी चीज़ों को। तो इन चीज़ों को इस टाइप से भी आप ध्यान दे सकते हैं, इसमें रटने वाली चीज़ें कुछ भी नहीं है। तो ये चीज़ें ओवरऑल जो आपको ध्यान में रखनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, mariculture is concern with, mariculture किसे बोला जाता है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। मैरीकल्चर का मतलब होता है आपका कि आपको जो सी वाटर है, मतलब जो समुद्र का पानी होता है, उसमें आपकी जो फिशेज हैं, मरीन फिशेज, उनको प्रमोट करना है, मतलब उनका संवर्धन करना है इकोनॉमिक्स पॉइंट ऑफ व्यू से, जो आपको आर्थिक रूप से फायदा पहुंचा रहा है। आर्थिक रूप से फायदा मतलब भैया मोती निकल रहे हैं, या आप उन्हें बेच रहे हैं, या उनसे आपकी कोई और चीज़ भी निकल रही है। तो मैरीकल्चर का जो संबंध होता है वो इससे होता है कि कोई आर्थिक महत्व की कोई समुद्री मछली है, उनका समुद्री जल में आपको क्या करना है, उन्हें प्रमोट करना है, उनका संवर्धन करना है। तो मैरीकल्चर का संबंध इनसे आता है। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, घुमा फिर आपका कुछ भी क्वेश्चन बन सकता है, तो इन चीज़ों को ध्यान दीजिएगा। मोतियों को प्राप्त करने के लिए किसका संवर्धन किया जाता है, तो ध्यान दीजिए मोतियों को प्राप्त करने के लिए ऑयस्टर होता है। स्नेल घोंघा सभी को पता होगा, ये नहीं होता है। जो ऑयस्टर होता है ये एक फिश ही है।
अब जो ये फिश होती हैं कुछ ये खाने के काम में भी आती हैं, फिश छोटी भी होती हैं, बड़ी भी होती हैं, और इनसे पल्स, पर्ल भी निकाला जाता है, मोती भी निकाला जाता है। अब ये जो कोरल है, कोरल को क्या बोला जाता है, प्रवाल जिसे हम नाम देते हैं। अब ये प्रवाल क्या होता है, इसमें कैल्शियम कार्बोनेट की लेयर होती है, जीव ही होते हैं ये, ऐसे कैल्शियम कार्बोनेट की लेयर से बनी हुई होती है, अपने ऊपर जैसे ना एक, एक, एक खोल सा बना देते हैं ये इनके, और ये बीच में होते हैं और यहीं पे डेड होके मर जाते हैं। फिर यहाँ पे जो कैल्शियम कार्बोनेट की लेयर है इसके ऊपर एक और बन गया, इसके ऊपर और बन गया, ऐसे जीव होते रहते हैं इनके, इनसे तो आइलैंड भी बन जाते हैं। तो ये नहीं होगा। तो यहाँ पे जो इसका एक, जो आपका इसका आंसर होने वाला है वो इसका ऑयस्टर आंसर होगा। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, तो इन्हें बिल्कुल ध्यान से देखिएगा। अब नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटेशियम किस चीज़ का उदाहरण है? अब जो भी पोषक तत्व होते हैं, जो न्यूट्रिएंट्स, न्यूट्रिएंट्स जो चाहिए होते हैं किसी भी प्लांट को, ये एक प्लांट है। अब जो ये प्लांट, इनको तीन टाइप से न्यूट्रिएंट हम दे सकते हैं। कैसे? ये प्लांट जो होगा एक तो एयर से ले लेता है, एक ये अपना वाटर से ले लेते हैं न्यूट्रिएंट्स, मतलब पोषक तत्व जिन्हें हम कहते हैं, या फिर ये ले लेगा सॉइल से, तीन ही टाइप से ले सकते हैं। अब जो एयर है, इस एयर से ये क्या लेंगे, कार्बन हो गया आपका, ऑक्सीजन हो गया, ये आपका ले लेंगे एयर से। वाटर से ये ऑक्सीजन ले सकता है क्योंकि ऑक्सीजन तो घुली हुई रहती है ना वाटर में, तो ये वाटर इससे ले सकता है ऑक्सीजन को। हाइड्रोजन ले सकता है क्योंकि वाटर का फॉर्मूला आपको पता है एच टू ओ होता है, तो ये हाइड्रोजन और ऑक्सीजन वहां से ले सकता है। अब जो सॉइल से आता है, सॉइल से कौन कौन सी चीज़ें आती हैं? देखिए सॉइल से दो टाइप से हो सकता है, एक मैक्रो में हो सकता है, मैक्रो मतलब सूक्ष्म जिसे हम नाम देते हैं, एक होता है माइक्रो, माइक्रो मीन्स थोड़ा बड़ा होता है, म्यू जिसे बोला जाता है, माइक्रो बिल्कुल छोटा, टेन टू माइनस सिक्स, मतलब ये बहुत छोटे होते हैं, माइक्रो में थोड़ा इससे बड़े आ जाते हैं। तो एन पी के मतलब नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटेशियम, ये जो तीन होते हैं ये आपके आते हैं वृहद पोषक तत्व में। जो माइक्रो में आते हैं, माइक्रो न्यूट्रिएंट में आपके आते हैं जिंक वगैरह हो गया, आपका आयरन वगैरह हो गया, ठीक है, तो ये आपके माइक्रो मैक्रो न्यूट्रिएंट में आता है। तो ये ध्यान दीजिएगा, इससे भी जितने क्वेश्चन मैं आपको करवा रहा हूँ इनसे रिलेटेड ही आपको क्वेश्चन मिलेंगे, तो इनसे रिलेटेड और भी क्वेश्चन आप इधर उधर ढूंढ के कर सकते हैं। एपिसेरेना इंडिका का अन्य नाम क्या है? इसको बोला जाता है भारतीय मक्खी, मधुमक्खी। अब ध्यान दीजिएगा, कभी आपके पास भारतीय मक्खी अगर मिल गया हिंदी में लिखा हुआ तो ये भी आपका आंसर होगा। ध्यान दीजिए, भारतीय मक्खी अगर आपको मिल गया तो ये भी आपका आंसर होगा, लेकिन आपको इंग्लिश वाला ऑप्शन हमेशा देखिएगा, इंडियन बी उसमें लिखा हुआ होना चाहिए। तो भारतीय मधुमक्खी इसको बोला जाता है एपिसेरेना इंडिका। नेक्स्ट यहाँ पे है इंडियन कैटल कौन सा है? इंडियन कैटल भारतीय मवेशी, तो ये जो दोनों हैं इसका दोनों आंसर होंगे, वॉस इंडिका वॉस वोबिलिस, ये दोनों के दोनों क्या है? ये है आपकी एक गाय की स्पीसीज है, ये आपकी एक भैंस की स्पीसीज है जिसे बोला जाता है वोबेलिस। तो ये भैंस के दोनों के दोनों क्या हैं? ये दुधारू पशु हैं, मतलब जो दूध देते हैं ये वो वाले हैं। तो ये दोनों के दोनों आपके क्या हो जाते हैं? इंडियन कैटल है, इंडियन कैटल की ये स्पीसीज है। यहाँ पे एज अ पेस्टिसाइड किसे यूज़ करते हैं? पेस्टिसाइड जो कीड़ों को ना लगने दे भाई हमारी फसलों में, या फिर जो आपने फसल काटने के बाद भी जो रख दी हैं उनमें कीड़े ना लगें, तो हम एज अ पेस्टिसाइड किसे यूज़ करते हैं? ध्यान दीजिए ये दो चीज़ें जो हैं, हल्दी हो गया, नीम की पत्ती, ये दोनों को हम एज अ पेस्टिसाइड यूज़ करते हैं ताकि जो क्रॉप्स हैं, जो फसलें हैं, या फसल काटने के बाद जैसे, अ, लेट्स सपोज आपके पास कुछ पल्सेस हो सकती हैं, दालें हो सकती हैं, उनमें हम हल्दी मिला देते हैं या हम उनमें नीम की पत्तियाँ डाल देते हैं सो that कि उसमें कोई कीड़े वीड़े ना लग जाए। तो ये दोनों दोनों होते हैं। तो इसका पहला आंसर होगा, पहला और दूसरा। जो नील हरी शैवाल है ये तो एक बैक्टीरिया है, ये एक बैक्टीरिया का एक पार्ट है, या एक काइंड ऑफ बैक्टीरिया हो गया, इसको, अ, साइनोबैक्टीरिया भी हम नाम देते हैं, तो इसे भी ध्यान दीजिए। तो लेकिन एक बैक्टीरिया है ये, ठीक है। तो यहाँ पे ये जो है इसका जो आंसर होगा वो फर्स्ट और सेकंड इसका आंसर होगा। अब यहाँ पे एग्जॉटिक ब्रीड कौन है, विदेशी गाय की कौन सी नस्ल है? तो जर्सी, इंग्लिश में भी टाइप के नाम आ रहा है जर्सी टाइप। तो यहाँ पे जो ये जर्सी है ये आपकी एग्जॉटिक ब्रीड है, रेड सिंधी और साई वाली हमारी इंडियन है, तो इसे भी ध्यान दीजिएगा। अब समुद्री जल और ताज़ा जल जहाँ पे मिलता है उस प्लेस को क्या कहा जाता है? संगम बिल्कुल नहीं, संगम तो वो होते हैं जब दो नदियां आपस में मिली, दो नदियां मिली तो उन्होंने उनको बोल दिया संगम। एस्चुरी और मुहाना ये दोनों इसमें आंसर हो सकते हैं, उपयुक्त सभी तो नहीं होगा लेकिन ये दोनों इसमें आंसर हो सकते हैं, दोनों आंसर। अब यहाँ पे होता क्या है कि जैसे ये एक, ये लेट सपोज सी है, तो ये सी हो गया यहाँ पे। अब यहाँ से कहीं से रिवर आ रही है, ये रिवर हो गया। अब रिवर यहाँ पे खत्म हो गई, अपने अस्तित्व को मिटा दिया मतलब रिवर ने। तो जहाँ पे ये वाला जो पार्ट होता है इसी को बोला जाता है एस्चुरी या मुहाना भी हम इसे कह सकते हैं। तो समुद्री जल जहाँ पे मिलेगा ताजे जल के साथ, उस चीज़ को बोला जाता है एस्चुरी या मुहाना। ये आपके पास कभी हो सकता है कि, आ, ऑप्शन में ना मिले, लेकिन एस्चुरी ये इंपॉर्टेंट है, ये आपके आंसर में मिल सकता है। हो सकता है इसकी जगह डेल्टा लिख दिया इस टाइप से। तो ध्यान दीजिए एस्चुरी या मुहाना, कभी क्वेश्चन जो भी मिल गया अकॉर्डिंग टू your option आप उसे टिक कर सकते हैं। अब यहाँ पे है कि दो या दो से अधिक फसलों को एक साथ अगर एक ही खेत में निर्दिष्ट पैटर्न में उगाने की विधि कौन सी है, कौन सी, क्या उसे मिक्स्ड क्रॉप बोला जाता है या इंटरक्रॉपिंग उसे बोला जाता है या क्रॉप रोटेशन बोला जाता है। तो यहाँ पे जो इंटरक्रॉपिंग होती है इसे बोला जाता है, ये जो इसका आंसर होगा। इंटरक्रॉपिंग का मतलब होता है कि जैसे आपका ये बड़ा खेत हो गया, अब इस खेत में आपको क्या करना, लाइन से लेट सपोज एक लाइन ये हो गई, एक लाइन ये हो गई, एक लाइन ये है, एक लाइन ये है, एक लाइन ये, एक लाइन ये है। अब यहाँ पे क्या है कि ये एक लाइन है, इसमें आपने कुछ भी, अ, यहाँ पे लेट सपोज सोयाबीन आपने यहाँ पे डाल दी, ये सोयाबीन यहाँ पे डाल दी, यहाँ पे आपने डाल दिया, अ, मेज़ डाल दिया जिसे बोला जाता है मक्का, फिर यहाँ पे सोयाबीन, फिर मक्का, फिर सोयाबीन, फिर मक्का। तो यहाँ पे एक एज अ रो में आप क्या कर रहे हैं, यहाँ पे फसलों को ग्रो करवा रहे हैं, क्रॉप को ग्रो करवा रहे हैं, तो इसी को बोला जाता है आपका अंतरा फसलीकरण। मिक्स्ड क्रॉप में क्या होता है कि गेहूं के साथ आपने यहाँ पे सरसों भी डाल दिया, ये गेहूं सरसों मतलब कोई ऐसा एक फिक्स पैटर्न में नहीं है, तो इसको बोला जाता है मिश्रित। और फसल चक्रण तो आपको पता है, एक फसल हुई उसके बाद दूसरी फसल डाल दी, एज, एज अ टेम्परेचर वहाँ पे उसका एनवायरनमेंट किस हिसाब से, उस हिसाब से क्रॉप रोटेशन किया जाता है। जैविक फसल जहाँ पे हम पेस्टिसाइड बिल्कुल यूज़ नहीं करते हैं उसको बोला जाता है ऑर्गेनिक फार्मिंग, ठीक है। तो यहाँ पे ये वाला जो आपका आंसर होगा अंतरा फसलीकरण, इसके लिए आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि इसमें से कार्बोहाइड्रेट का स्रोत कौन सा, इसमें कार्बोहाइड्रेट का स्रोत नहीं है। कार्बोहाइड्रेट जिससे हमें एनर्जी मिलती है। अब यहाँ पे जितने आपको दिख रहे हैं इसमें जो चना होगा इसका आंसर होगा ये कार्बोहाइड्रेट का स्रोत नहीं है। बाकी जो ये तीन चीज़ें इन्हें मोटे अनाज भी बोला जाता है और ये जो कार, ये जो होते हैं ये डाइजेस्ट करने में इनमें थोड़ी प्रॉब्लम होती है, मतलब एकदम से इनको पाचन नहीं कर सकते हैं, तो ये डाइजेस्ट होने में भी प्रॉब्लम करती है, इसे मोटे अनाज इन्हें बोला जाता है। तो यहाँ पे जो चना होगा वो एज आपको कार्बोहाइड्रेट का स्रोत नहीं है। अब यहाँ पे देखिए which of the following bee is of the Italian species. अब यहाँ पे इटालियन स्पीसीज कौन सी है, तो जो इटालियन स्पीसीज है ये है आपका एपिस मेलिफोरा, इसको बोला जाता है इटालियन स्पीसीज, मतलब एक इटली की एक स्पीसीज है मधुमक्खी की जिसका नाम है एपिस मेलिफोरा। जैसे इंडिया की है उसका नाम है एपिस सेरेना इंडिका, तो इसमें इंडिका भी आप यहाँ पे डाल दीजिए। तो यह है आपकी इंडियन हो गई। एपिस डोरोसेटा जिसे बोला जाता है ये एक सैल मक्खी है, रॉक, रॉक भी जिसे हम नाम दे सकते हैं, तो इसे ध्यान दीजिएगा, ये एक सैल मक्खी हो गई आपकी। यहाँ पे जो एपिस फ्लोरा है ये आपकी लिटिल आपकी मक्खी हो गई, L I double T L E little मक्खी। अब देखिए मक्खी और मधुमक्खी में थोड़ा डिफरेंस समझिएगा, जहाँ पे मधुमक्खी होगा इंग्लिश वाला उसको करना, आपको कहीं मक्खी भी मिलेगा हिंदी में, तो इसमें कंफ्यूज मत होइएगा। आज के लिए जो आपका लास्ट क्वेश्चन है वो है मांस के लिए किसको पाला जाता है, हु रेज्ड फॉर मीट। तो मांस के लिए ब्रॉलर को पाला जाता है। ब्रॉलर क्या है, चिकन जिसे हम नाम देते हैं। अब ये जो ब्रॉलर, ब्रॉलर है, अब जैसे चलिए ठीक है ये तो हो गया मीट के लिए हम इसे पालते हैं। जो लेयर होता है ये आपकी अंडे देने वाली एक स्पीसीज है, अंडे देती है। कितना, ये वन के जी से लेकर के आपका ढाई सौ के जी तक भी दे सकती है, टू पॉइंट ढाई सौ क्यों कह रहा हूँ मैं, दो किलोग्राम मान के चलिए इसे, तो इतने ये अंडे दे सकती है। लेग हॉर्न क्या होती है, ये भी मीट के लिए, लेकिन ये लेग हॉर्न मीट के लिए इतना अच्छा नहीं होता, तो ये भी मीट के लिए अच्छा नहीं होता है। ये भी आपके लगभग, अ, तीन सौ अंडे दे देती है। तीन सौ अंडे किसने, ईयरली, मतलब साल के तीन सौ अंडे ये दे सकती है। एसिल क्या होता है आपका, एसिल चालीस एग देती है, मतलब चालीस अंडे दे सकती है। अब ये भी दो टाइप के होते हैं, एक छोटी एसिल होती है छोटी और एक बड़ी एसिल होती है, मतलब ये स्पीसीज है किसकी, मुर्गियों की स्पीसीज की हम यहाँ पे बात कर रहे हैं। तो ये छोटी भी होती है बड़ी भी होती है। जो छोटी होती है वो केवल छः अंडे दे पाती है, वो भी साल की, बहुत महंगे मिलते हैं इनके अंडे। और जो ब्रॉलर होता है ये क्या है, ये, ये एक ऐसी बर्ड होती है, बर्ड मतलब मुर्गी की बात कर रहे हैं हम, चिकन की बात कर रहे हैं, तो ये ऐसा होता है कि जो क्विकली ग्रो कर जाता है, और क्विकली ग्रो करेगा भाई, जो जल्दी से ग्रो करेगा उसी को तो मीट खाओगे ना। तो ओवरऑल ये था आपके ब्रॉलर वॉलर का मतलब। तो देखिए ध्यान देना, जो लोग जिन्होंने टेस्ट सीरीज ज्वाइन की है उन लोगों से मैं, अ, ये कहूँगा कि आप लोग जो है अभी वीडियोस के ऊपर ज़्यादा फोकस करें, ठीक है। तो ज़्यादा इधर उधर के चक्करों में मत पड़िएगा, वीडियोस फोकस करें और जो Agriculture के जो आपको नोट्स दिए हुए हैं उन्हीं नोट्सों को पढ़ना, बाकी बाहर कुछ भी मत पढ़ना। जो लोग नए हैं उन्हें मैं बता दूं कि एन सी ई आर टी एटलीस्ट आप N C E R T एट्थ क्लास में साइंस है उसकी भी जो है थोड़ी बहुत Agriculture पढ़ लेना, छोटी-छोटी चीज़ें उसमें वो देख लेना, आपके लिए ये भी हेल्पफुल रहेगा क्योंकि आप इस चीज़ को छोड़ के नहीं जा सकते, क्वेश्चन पेपर कुछ भी बन सकता है। तो ओवरऑल ये था आज के पूरे Agriculture के बारे में। आई होप कि आपको कुछ चीज़ें यहाँ पे समझ में आएंगी, कुछ अच्छा लगा होगा। और जो हमारा नेक्स्ट वीडियो रहेगा, मैं आप लोगों को बता दूं, NCERT class tenth, class tenth chemistry, इसके हम मिक्स्ड क्वेश्चन करेंगे। तो आप सभी लोग जो हैं केमिस्ट्री पढ़ लेना, खास करके उन लोगों से जिन लोगों ने टेस्ट सीरीज परचेज की है। तो ओवरऑल ये था आज के वीडियो में। तो इस वीडियो में इतना ही, हम मिलेंगे एक और नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए bye bye, take care and thanks to all.